नमस्कार, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपना मकान कब बनेगा, मकान प्राप्ति के क्या योग होते हैं jyotish में। लेकिन इस सबसे पहले चाणक्य नीति से एक श्लोक ले लेते हैं जिसमें कहा गया है, कष्टम च खलु मूर्खत्वम कष्टम च खलु यौवनम कष्टात् कष्टतरम चैव पर गृहे निवासनम। तो चाणक्य कहते हैं मूर्खता कष्टदायक है, यौवन भी कष्टदायक है, लेकिन सबसे बड़ा कष्ट दूसरे के घर में रहना है। सबसे बड़ा कष्ट। तो हर कोई आदमी अपना घर चाहता है। दिल्ली में तो एक सर्वे में पता चला है कि ज़्यादातर लोगों के अपने घर हैं। दिल्ली में तो कुछ हवा ही ऐसी है कि हर कोई अपना घर चाहता है। तो मैं डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम में था, तो वहाँ कुछ हमारे ड्राफ्ट्समैन थे, वो कहा करते थे मजाक मजाक में कि दिल्ली में अगर अपना घर है, अपनी घरवाली है और अपना व्हीकल है, तो समझो आदमी स्वर्ग में है। अपना घर, अपनी घरवाली। अब आप देखो, घर चौथे भाव से देखा जाता है, चतुर्थात चतुर्थ, चौथे से चौथा, वहाँ से घर वाली या घर वाला, दोनों के लिए आजकल। और व्हीकल आपको पता है दिल्ली में कितनी प्रॉब्लम है ट्रैफिक की। फिरदौस ने कश्मीर के बारे में कहा था, कर फिरदौस बर रुए ज़मी अस्त, हमी अस्तो हमी अस्तो हमी अस्त। मतलब अगर धरती पर कहीं स्वर्ग है, कश्मीर के मामले में कहा गया था, अगर धरती पर कहीं स्वर्ग है तो यही है, यही है, यही है। लेकिन आपको पता है अगर आपका अपना घर है तो वही स्वर्ग है, वही सुख भाव है। चौथा भाव वहीं से घर देखते हैं, वहीं से नींद लेते हैं। चौथा भाव का मिड नाइट टाइम नींद लेने की जगह, और नींद में सुख है। वो मोक्ष भाव भी है, वो माँ का भाव भी है, माँ भी वहीं से देखते हैं, जननी और जन्मभूमि वहीं से देखते हैं। भगवान राम ने कहा था ना रामायण में, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, स्वर्ग से भी बड़ी हैं माँ और जन्मभूमि। तो ये मजाक जो मैंने कहा वो करते थे, वो रियल में सही बात है। स्वर्ग है घर जिसका अपना है। तो तीन मुख्य ज़रूरतें आदमी की बेसिक नीड्स बताई गई हैं, रोटी, कपड़ा और मकान। और सबको पता है मकान सबसे ज़्यादा मुश्किल है।
मकान का जुगाड़ करना, अपना मकान हो, आप स्वर्ग में हो, सही बात है। तो अब उसकी बात करते हैं। तो वैसे तो हज़ारों योग हैं ज्योतिष में, इस तरह आप याद करते करते परेशान हो जाओगे, कोई नहीं इस तरह याद कर पाया। ये मैं बता दूं साफ साफ, मैं उन्नीस सौ पचानवे से ज्योतिष से बहुत गहराई से जुड़ा हुआ हूँ और उससे बहुत पहले vastu और पामिस्ट्री से। इतने योग कोई नहीं याद कर सकता। मोडस ऑपरेंडी पता होना चाहिए, असली किस तरह से देखें horoscope को, रटने की जरूरत नहीं है, वो मैं बताऊंगा आपको तरीका। तो सबसे पहले चौथा भाव ले लीजिए। चौथा भाव क्या है? वो घर है, वहाँ से घर देखते हैं, क्योंकि मिडनाइट टाइम है वो, मध्यरात्रि। मध्यरात्रि में क्या सोना है, सोने की जगह पृथ्वी भी वही है। दसवां भाव आकाश है तो चौथा भाव पृथ्वी है। तो काल पुरुष की कुंडली लें सबसे पहले, वहाँ पर क्या है? कर्क राशि, और कर्क राशि का स्वामी कौन होता है? चंद्रमा। तो कर्क राशि और चंद्रमा देखो उस कुंडली में, जातक की कुंडली, जो भी पर्सन है जिसकी भी आपने horoscope देखनी है, लड़का हो लड़की हो, पुरुष हो स्त्री हो, उसकी कुंडली में चौथी राशि और चौथी राशि का स्वामी चंद्रमा देखिए। अगर वो बली हैं, पहली बात तो टिक कर दो, बढ़िया हो गया, मकान प्राप्ति के लिए बहुत अच्छा हो गया, तो एक एक काम हो गया, ठीक है। फिर चौथा भाव ले लो उस कुंडली में, उस कुंडली में चौथा भाव ले लो। चौथा भाव और उसका स्वामी, <clears throat> मान लो आठवीं राशि वहाँ पड़ गया, उसका स्वामी मंगल हो गया। अगर चौथी ही राशि वही है तो फिर से चंद्रमा हो गया। दसवीं राशि है तो उसका स्वामी कौन हो गया? शनि। तो चौथा भाव, उसका भावेश मतलब लॉर्ड और कारक, ये देखने हैं। तो पहले तो चौथा भाव और भावेश वो स्ट्रांग होने चाहिए। चौथे भाव में भावेश वहीं बैठा हो, वहाँ का लॉर्ड वहीं बैठा हो, उसमें शुभ ग्रह बैठे हों, उसमें शुभ योग बन रहे हों। मान लो वहाँ मंगल दसवीं राशि में भी बैठ गया, बेशक अशुभ है लेकिन उसने रुचक महापुरुष योग बना दिया। गुरु वहीं बैठा अपनी राशि या उच्च की राशि में, तो क्या करेगा? हंस महापुरुष योग बना देगा, मकान प्राप्ति का योग बन गया। कोई भी वहाँ शुभ योग बन रहे हों, वहाँ का स्वामी वहीं बैठा हो, उसके दो बारह में शुभ बैठे हों, उसको शुभ देखते हों, वहाँ का स्वामी अपने से केंद्रों या त्रिकोणों में चला जाए, उसके साथ शुभ बैठे हों, उसके दो बारह में शुभ बैठे हों, उसको शुभ देखते हों, वो शुभ योगों में पार्टिसिपेट कर रहा हो, तो मकान प्राप्ति का योग बन गया। फिर आइए कारक। अब कारक के मामले में थोड़ा ध्यान दें। कारक को लोग ज़्यादातर लेते हैं मंगल, कि जी मंगल कारक है मकान बनाने का। मंगल अपना मकान खुद बनाने का कारक है, खुद खड़े होके बनाए या बनवाए उसका कारक है। मंगल पुरुषार्थ का कारक है। वो टाइम था और कि हर आदमी अपना मकान खुद बनाता था। अभी भी गांव में बहुत से लोग अपना मकान खुद बनाते हैं, लेकिन शहरों में इतना ईजी नहीं है। कौन, ज़मीन इतनी महंगी है दिल्ली में, ज़मीन महंगी है, कंस्ट्रक्शन आसान है, सस्ती है, लेकिन गांव में क्या है, ज़मीन बहुत सस्ती है, कंस्ट्रक्शन महंगी है, तो लोग अपने आप कंस्ट्रक्शन करते हैं क्योंकि पैसे इतने होते नहीं। तो यहाँ पर ऐसे इसको समझो अच्छे से, मंगल अपना मकान खुद बनाने का कारक है। जिसका मंगल स्ट्रांग होगा वो अपना खुद बनवाएगा मकान।
लेकिन शनि ईंट रोड़ी पत्थर बिल्डिंग मटेरियल का कारक है। जिसका शनि अच्छा होता है वो बहुत अच्छा सिविल इंजीनियर बन सकता है या वास्तुशास्त्री भी हो सकता है। फिर बुध, बुध क्या है? रेखज्ञ, रेखाएं खींचने वाला, मतलब नक्शा बनाना, वो बुध का काम है। फिर शुक्र क्या है? सजावट, interior design, decoration, interior decoration खासकर। चंद्रमा का है जल का कारक है, पानी। चंद्रमा जिसका बहुत बली होगा, मान लो चौथे भाव में है तो फिर वो पानी के करीब रहना पसंद करेगा या फिर घर में ही स्विमिंग पूल बना लेगा। गुरु, गुरु घर में जो आपका पूजा घर है उससे रिलेटेड है या तो ठीक है। इस तरह सूर्य मैग्निफिसेंट बिल्डिंग, इस तरह से है। तो कोई भी ग्रह जब बली होंगे, शुभ होंगे उस कुंडली के लिए, वो मकान दे देंगे। मंगल के मामले में बस ये होता है कि वो व्यक्ति अपना मकान खुद बनवाता है। तो ये तो हो गए सारे ग्रह कारक की बात कर दी मैंने। चौथा भाव बताया, भावेश बताया, चौथे भाव का स्वामी और कारक देखो, ठीक है। फिर एक है भावात भावम न्याय। भावात भावम क्या है? चतुर्थात चतुर्थ, चौथे से चौथा यानी सातवां, सातवें भाव से ही मकान देखते हैं। जहां से आपने घरवाली या घरवाला देखा था वहां से ही मकान देखते हैं। फिर क्या है, एक है दर्पण न्याय। दर्पण न्याय क्या है? जो जिस भाव से जो देख रहे हैं बिल्कुल उसके सामने वाले से भी वही देखेंगे। उसका सामने वाला कौन सा हुआ? दसवां भाव, चौथे से सातवां यानी दसवां भाव, वो उससे भी मकान देखते हैं। और लगन तो सब कुछ है ही, लगन सब कुछ है। लगन हाथी का पाँव है, उसमें सभी का पाँव आ जाता है। जो भी चीज़ किसी भी भाव से विचार करनी है वो लगन से करनी ही करनी है। तो अब कौन कौन से भाव हो गए? चौथा, सातवां, दसवां और लगन तो है ही। इन सब भावों से, इनमें जब स्ट्रांग हो कोई भी भाव, योग बन रहे हो, जो भी ग्रह योग बना रहे हैं, उनकी दशा अंतर्दशा में मकान बन सकता है। तो इसके अलावा फिर त्रिकोण भाव, पहला तो ले ही लिया हमने, पांचवा और नौवां भी लक्ष्मी स्थान है, बैठे बैठाए मिल सकते हैं मकान। और दूसरा ग्यारहवां भाव धन स्थान, दूसरा और ग्यारहवां धन स्थान, ये भी तो धन है ना, प्रॉपर्टी एसेट्स, धन है इतना बड़ा। तो सीधा सा है चारों केंद्र, तीनों त्रिकोण और धन भाव दूसरा और ग्यारहवां, जब इन सबके स्वामी एक दूसरे में बैठे हों, मान लो दूसरे का स्वामी चौथे में आ जाए, चौथे का दूसरे में चला जाए, या लगन का दसवें का स्वामी आगे चौथे में बैठ जाए, ठीक है ना, ग्यारहवें का पाँचवें का स्वामी चौथे में आ जाए, एक्सचेंज कर लेंगे आपस में, नवम का स्वामी चौथे में आ जाए, चौथे का स्वामी नवम में चला जाए, इस तरह से ये सब मकान प्राप्ति के योग हैं। तो पंच महापुरुष योग देखो, इन भावों में अगर चौथे में मान लो पंच महापुरुष योग में कोई भी बन रहा हो, इवन शनि भी अपनी राशि में बैठा हो या उच्च की राशि में बैठा हो, शश महापुरुष योग बन गया, शनि की दशा में मकान बन सकता है। मंगल का एग्जाम्पल दे चुका हूं मैं आपको। अगर यहाँ पे शुक्र बैठा है, मालव्य महापुरुष योग भी बना रहा है चौथे भाव में, तो आपको गार्डन के साथ में सुंदर सजा सवरा बहुत अच्छे से डिजाइन किया हुआ मकान मिल सकता है। तो इस तरह की बातें हैं।
ठीक है, तो कुछ योग मैं आप बता देता हूँ, वैसे तो ये सब लगाना आपने ओवरऑल, कोई रटने की जरूरत नहीं है। तो पहले और चौथे का परिवर्तन योग हो, मतलब लग्नेश चतुर्थ में, चतुर्थेश लग्न में। फिर भाव चार में मैंने बताया आपको, कोई भी महापुरुष योग बन रहा हो पंच महापुरुष में, इवन गज केसरी योग बन रहा हो मान लो, वहाँ पे गुरु और चंद्रमा इकट्ठे वहीं बैठे हैं, ठीक है ना। फिर चतुर्थेश और लग्नेश चौथे में बैठे हों, लग्नेश चतुर्थेश के साथ चौथे में बैठ जाए, शुक्र और चंद्रमा चौथे भाव में बैठे हों इकट्ठे, और इनमें से कोई अपनी राशि का हो, ठीक है ना। शुक्र तो अपनी राशि का होगा तो आपको पता है वही महालव्य महापुरुष योग भी बन जाएगा। तो फिर बहुत सुंदर सजा संवरा घर मिलता है। चौथे भाव में उच्च राशि का कोई ग्रह बैठा हो, चौथे भाव का स्वामी केंद्रीय त्रिकोण में चले जाए तो भी मकान प्राप्ति का योग है। फिर केंद्रों त्रिकोणों दो ग्यारह में दूसरा और ग्यारहवां भाव, केंद्र भाव, त्रिकोण भाव, इन सब में परिवर्तन योग हो या इकट्ठे बैठे हो या दृष्टि परस्पर पड़ रही हो, ठीक है ना। जिस तरह चौथे का स्वामी ग्यारहवें में चला गया, या ऐसे समझो चौथे में मंगल बैठा हो और वो बैठा है, वो देख रहा है ग्यारहवें को आठवीं दृष्टि से, इस तरह की बातें। तो मकान प्राप्ति के कुछ मैंने पहले तो मोडस ऑपरेंडी बताई आपको, ओवरऑल किस तरह से एनालाइज करेंगे, किस तरह विश्लेषण करेंगे कुंडली का, फिर आपको कुछ योग भी मैंने बता दिए पाँच छः। मकान प्राप्ति कब होगी अब, तो योग जो भी बना रहे हैं ग्रह, उनकी दशा अंतर्दशा में, जब भी ये ग्रह जो योग बना रहे हैं उनकी दशा अंतर्दशा में, ठीक है ना। और चार केंद्र भाव है, उनसे रिलेशन है घर का। घर के वैसे भी क्या रहे, चाहे चार पिलर होते हैं घर के, वैसे भी आपको पता है ना घर किसको कहा जाता है भाई, चार पिलर खड़े करने हैं, चार दीवारें खड़ी करनी है। जिस तरह टैरो रीडिंग में फोर ऑफ वांस, चार डंडियाँ, तो मकान का प्रतीक है। जैसे भी वो कार्ड आ जाता है तो कहते हैं भाई मकान मिल जाएगा या स्टेबिलिटी आ जाएगी काम में, तो इस तरह से है। तो मेन है एक चार सात दस में बैठे हुए ग्रह जो शुभ योगों में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनकी जब दशा आएगी तब मकान बनेगा। और फिर गोचर देखना है, वो वाला भाव, मान लो दसवें भाव में योग बन रहा है, रुचक महापुरुष योग बन रहा है, तो जब दसवें भाव पे गोचर में शनि और गुरु दोनों की सम्मिलित दृष्टि होगी, और क्योंकि मंगल बना रहा है वहाँ योग, मंगल की भी दृष्टि आ जाएगी गोचर में, तो पक्का पक्का मकान बन जाएगा। तो इसी शुभ कामना के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करता हूँ कि आपका मकान जल्दी से जल्दी बने। धन्यवाद, आप सभी स्वस्थ रहें।